नमस्कार न्यूस वर्ल्ड इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल देश के जाने माने किर्केटर रिशब पंथ की कार डिवाइडर से टकरा गई है और ये बताया जा रहा है कि जिसके बाद उनकी BMW कार में भीशन आग भी लग गई थी गनीमत ये रही कि किसी तरह घायल रिशब पंथ की गारी से बाहर निकाल लिये गए और वही उनकी गंभीर हालत को देखते वे मंगलोर पुलिस ने पहले तो उन्हें रुड़की के अस्पताल में भरती कराया जहां उन्हें प्राथमिक उपचार दिया गया पुलिस के मताबिक उन्हें काफी गंभीर चोटे आई हैं उनके पैर में भी फ्रेक्चर हो गया है और जिसके बाद उन्हें हायर सेंटर के लिए रैफर कर दिया गया वही कार में बीशन आग लगी है जिससे फायर बिर्गेट बारा बुझा भी लिया गया था उनके परिजन और आसपास के लोगों में काफी चिंता बनी हुई दिखाई दी और बता दें आपको कि उनकी कलोनी में इस वक्त सन्नाटा पसरा हुआ है बताया जा रहा है कि रिशवपंद अपनी मा से मिलने के लिए दिल्ली से रुड़की जा रहे थी और नारसन पार करते ही एनेज 58 वे ही ये बड़ा हाथसा हो गया प्राता पांच बचके 22 मिनट जो टाइम का पता चला ता दिल्ली रूड की हाइवे पर रिशवपंजी दिल्ली से आ रहे थे अपने घर की ओर तो वहां डिवाइटर से गाड़ी लड़ने के कारण जो परटी ती इसके बाद उसमें आग लग गये थी वहीं पर हर्याना र प्रात्मी कुप चार के लिए जहां पर डॉक्तर ने बताया कि खत्री से बाहर उनको कोई ग्रीवेस इंजरी नहीं है लेकिन हायर सेंटर के रिफर करने के बताया जिस पर लाइफ सेविंग हमारी जो एम्बूलेस होती इसको अरेंज करने के बाद उनको हायर सेंटर दून मेक्स होस्पिटल भेज दियेगा जहां पर वो सबकुसल पहुच भी चुके हैं पूची त्यार करने के निर्देश दिये हैं जहां नौ साल के आगमन पर पार्टियों का आयोजन किया जाता है बतादे आपको कि आयोजन स्थलो पर भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा जारी कोविट गाइडलाइन का सकती से पालन करवाए जाने के साथ ही वहां के CCTV कैमरों को पूर्व से ठीक करवाने के निर्देश भी दिये गए हैं नए साल की पूर्व संध्या पर लोगोद्वारा आतिश बाजी की जाती है जिसको देखते हुए आम जन्नमानस का नियाले द्वारा निर्गत निर्देशों का पालन करवाने के लिए भी SSP द्वारा सभी थाना द्यक्षकों को निर्देश किया गया है बता दे आपको कि SSP ने बताया है कि इस दोरान हुर्दन करने वाले वर्दियों को भी किसी हाल में बक्षा नहीं चाहेगा इसको लेकर लगतार तयारिया की जा रही थी अब नए साल पर पुलिस परशासन भी सक्त नज़रा रहा है रिसापंद की गाड़ी का दुर्गना गस्त होना हमारे लिए बहुत ही दुख़द है और हम लेकिन गाड़ी की हालत को देख के लगता नहीं है कि उस मलब कोई उसके अंदर बच पाएगा भगवान की बड़ी असीम किरपा रही कि हम रिसापंद जो है उसमें से सुरक्षित थोड़ा बहुत चोटिल होके निकल गए हैं भगवान ने बहुत मलब जो है उनके हम पराथना करते हैं कि वो जल्दी से जल्द स्वस्त हो जाएं और छेत्र में बहुत ही सभी लोगों को दुख हुआ है इस बात का हम उनके घर पाए हुए हैं उनकी ममी अभी घर पर नहीं मिली वो भी हमें लगता है कि देरादून मैक्सिमर चली की होंगी और हम उनके जल्द से जल्द स्वस्त होने की किरपा करते हैं और वो मैदान में फिर अपना पर्चम लहरा है उत्र भारत के साथ ही उत्राखंड में भी करकराती ठंड पड़ रही है जिस कारण जंजीवन अस्तव्यस्त नजर आ रहा है करकराती ठंड को देखते हुए उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी द्वारा परदेश के सभी जिले के अधिकारियों को निर्देशित क्या गया है कि गरीब लोगों और परदेश में आने वाले यात्रियों को ठंड से बचाने की ववस्ता की जाए और मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद हरिद्वार जिला परिशासन पारा जगा जगा अलाव की भी ववस्ता और गरीब लोगों को गरब कंबल वित्रन किया गए है आपको बता दे कि जिसके चलते ठंड से गरीब लोगों को बचाये जा सके ये मुहिम चलाई जा रही है धरम नगरी हरिद्वार में देश के कोने कोने से शर्धालू गंगस नाद करने आ रहे हैं मगर कड़कड़ाती ठंड के कारण यात्रियों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और साथ ही बे सहारा लोगों को ठंड से बचाने के लिए जिलापरिशासन दवारा गरम कंबल वित्रत किये जा रहे हैं बतादे आपको कि हरिद्वार SDM पुरन सिंग राना का कहना है कि बुख्यमंत्री और हरिद्वार जिलादीकारी दवारा निर्देशित किया गया है कि कड़कड़ाती ठंड के कारण किसी भी व्यक्ति की मौत नहो हमारे दवारा लगातार छेतर में निरिक्षन किया जा रहा है और जगा जगा अलाग की ववस्था के साथ ही करीब लोगों को गरम कंबल वित्रत किये जा रहे है इसके साथ ही सडकों पर रहने वाले लोगों की रहन बसेरे में रहने की बवस्था भी की जा रही है जिसे ठंड के कारण लोगों को परिशानी का साबना ना करना पड़े इस कारे के कई संस्थाएं भी जुलपल शासन का सहियो कर रही है कि किसी भी प्यक्ति की शीत लेड़ी से कोई ड्यक्तियादी ना हो उसी के रिगार्डिंग पुरे शहर का बिजिट क्या जा रहा है स्पेशली हर्की पेड़ी कुशागार चंडी पुल और जो अन्य जिगे हैं जहां पर हमारा बिगर्स सेक्षन का लोग रहता है या या यात्री आ रहे हैं तो मैनमैन स्थानों पर अडाव जलवाय जा रहा है पर इसके लगा जो लोग रात को फुल उत्यादी के नीचे सोते हैं उनसे भी रिक्वेस्ट भी किया जा रहा है कि जो जैन बसरा स्थापित किये गये हैं लोगों के लिए लोग राती में उन्ही पर निवास करें ताकि कि शीद्द करी से किसी को नकसान ना हो कि पृषास से प्रशाचन मुसरी के साथ कर रहा है कि पर उसके लिए मैक्स हॉस्पिटल के डॉक्टर आशीश ने कहा है कि रिशव पंद के बारे में उन्होंने जानकारी देते हुए साफ तोर पर बताया कि रिशव पंद को बहुत गंभीर चोटी नहीं आई है अभी फिलहाल डॉक्टर की पूरी टीम उनका चेक अप कर रही है पैर और कमर में चोट लगी है जिसको लेकर पूरा ट्रीटमेंट किया जा रहा है और साथ ही डॉक्टर उन्हें कहा है कि ये भी बताया है उन्होंने जानकारी देते हुए कि रिशव पंद फिलहाल खत्रे से बाहर है वो पूरी तरह से बाचित कर रही है और डॉक्टर की पूरी टीम चेक करके उनके बाद आगे की जानकारी फिर से देगी श्री गुरु गोबिन सिंग जी के प्रकाश उत्सव पर गुर्दवारा शिरी कलगी धर सिंग सभा की ओर से भवे नगर किर्तन का निकाला गया है गुर्वों की महिमा का वखान करते हुए नगर किर्तन की अगवाई पानी का छिड़काव किया गया और नगर किर्तन का जगा जगा पर पुष्प वर्षा कर स्वागत भी किया गया नगर किर्तन में शामिल गत का पार्टी ने ही परंपरागत यूद कोशल का प्रदेशन किया और नगर किर्तन में फूलों से सजी पालकी में शिरी गुरु ग पुर्गान कर संगत को निहाल किया है कि आज जो इसके निगाना जारा है जो शिक्ष पंद्गे जो दस्वे गुरू को पेंसी नहीं थी उनके आज तुर्काश प्रॉब है जिनों ने हिंदू के लिए समस्ति पूरे सुन्थान के लिए पूरू कुनाद के लिए हिंदू, मुल्म, सिक्ष इसाई सब के लिए एक जर्माजे खेल रखे और सबको इंसानियत को उपिजेश दिया और हिंदू के लिए उनों पूरा सर्वन्थ पुर्मान कर दिया जिनका आज हम लो प्रभुतिन मुना रहे हैं जिनको प्रकाश पूरू को एक सुत्र में रहने का और एक मिलिके बाई चारे रहने का सब्संदेश दिया और मुद्धी आज जलन दून है पूर इस कुछी में करगी से लिए समी सुभा की जोड़ा पाइक के लिए कि लिए दस दिने पहले लगातार प्रभाशनी निगी है तो सुभा तीन मजे से ले रिशिकेश एम्स की सुरक्षा में तेनात आउटो सोर्स कंपनी के सैक्रो सिक्योर्टी गाड नोकरी से निकाले जानने पर भड़क गए है सिक्योर्टी गाड्स ने एम्स परिसर में एम्स परिशासन के खिलाफ जम कर नारे बाजी करते हुए प्रदेशन किया है हंगामा हुआ तो मौके पर सुरक्षा की द्रिश्टी से पुलिस भी पहुँची और गाड्स की एम्स परिशासन के साथ हुई बारता भी बे नतीजा रही है है फिलाल सीक्योर्टी गाड्ड ने आंदोलन करने का मन बना लिया है सीक्योर्टी गाड का कहना है कि करोना काल के दो सीजन उन्होंने अपनी जान की परिवाद किये बगेर एम्स की सुरक्षा में ड्यूटी की है जिसका नतीजा उन्हें नई साल पर नौकरी से निकाले जाने का तौफा दे कर दिया जा रहा है ऐसे में करीब 500 सेक्योरिटी गार्ड के सामने रोटी रोजी का संकट खड़ा हो गया है सिक्योरिटी गार्ड ने नौकरी बापस नहीं मिलने पर उग्र आंडोलन की चेतामी दी है वही एम्स के परशासनिक अधिकारियों का कहना है कि रक्षा मंत्राले के भूत पुर्बसे निकल्यान विभाग ने सिक्योरिटी के रूप में एक्स आर्बी में रखने के आदेश दिये हैं और किसी आदेश का पालन एम्स परशासन कर रहा है दिखिए एक ऐसा है कि हमारे पास डिरेक्टरेट जनरील राफ रिसेटिल्मेंट से हन सचिया तर्फ हमने उसने कर दिवाली के हैं तक दिश्चेशन रहने की एक स्यक्त सीजबी अब स्यंपाइब हमने इस सब्सक्राइब बाह्त सा डिलेय तो आगा था आज की तारिक में security guards जो है उनके लिए हमने ये बोला है कि एक महिने का जो principal securities उनका employer aims रिशी केश नहीं है उनका employer है principal securities and allied services उनको हमने बोला है कि एक महिने का time देने के लिए और जैसे भी कोई भी opening principal securities के तरफ से निकले वो opening के through उनको absorb किया जाए कोई काल में यहां पर काम किया है और उस दोरहन में ने देखा है कि हम गाड़ों को वह कारिये किया गया है कि जैसे टीपी किट मैंना अमर्जंसी में जो पेशेंट आ रहे थे वह हमको ही doctor समझ रहे थे क्योंकि उस टैम पे सामने फेस हमने ही करना पड़ा ठीक है और विस्व उपलब नहीं कहा है गई और हमारी salary काटी गई और हमको बीच-बीच में पहुन करके का तो यह नौकरी से हटा देंगे और इस सेवा का यह आपको पड़ना मिला है और दूसरा साब इन लोगों ने क्या करा कि हम लोगों को सिविलियन को हटाने के लिए एक सडियन रचा ज तो मैंने इस साब को मैंने इस साब इसको बेड़ा दो पूरा परिवार घर पर ताला लगा कर अपने कारे के लिए बाहर गए हुए थे और आग कैसे लगी किसी को पता नहीं है आसपास के लोगों ने घर से धुआ निकलता देखा तो आग पर काबू पाने की कोशिश करने लगे जब तक आग बुझाते तब तक काफी ज़्यादा नुकसान हो चुका था मनि मोहन अभिश्वास का घर में रखा सामान जल कर राख हो चुका था इस बाबत पूरा परिवार शासन पर शासन से मांग कर रहा है कि किसी तरह घर में रखा सामान जो जल चुका है उसका तो आपको बतादे दिनेशपुर से खबर है जहां पर आग से लाखों का सामान जलकर राख हो गया है बताया जारा है कि अग्यात कारण ये भीशन आग लगी है बताया है आपको कि गाउं के जो ग्रामिड है वो लगतार आग बुझाने की कोशिश कर रहे थे उससे पहले ही लाग इतनी भयंकर थी कि सारा समान जलकर राख हो चुका है ये भी जानकारी सामने आई है कि लगातार पीड़ित परिवार मुआवजे की मांग कर रहा है प्रेटन नगरी मसूरी में एक मात रूपर जिला जिकित साले जहां मसूरी और आसपास के छेतर के ग्रामिड लोग महाँ पर पहुंचते हैं सादे आपको इसको लेकर लगातार तयारिया की जाती है मंत्री ने इसका निरिक्षन भी किया है और ये भी जानकारी है कि मंत्री ने अस्पताल का निरिक्षन किया है सुविधाओं के नाम पर जो यहां पर किया जा रहा था उसका निरिक्षन किया गया है और लोगों के सा मसूरी से हमारे सही होगी नरेश हमारे साथ तो जुड़ चुके हैं नरेश जिस तरह से बताया जा रहा है कि डिरिक्षन किया है मंत्री ने अस्पताल का क्या कुछ सामने निकल कर आया है मत्री मैं एक मात्र अस्पताल है उब दिला चिकिस्टाल मसूरी जहां पर मसूरी और आफपास पर शेत्र है वहां से लोग महां पर इलाज करने के लिए लेकिन इलाज के नाम पर बिलकुल यह पर लोगों कि चलावा के जाता है यह दोक्टर नहीं है तफाई करम्चाली तोरे नहीं है यहां पर ब्योक्ता है चरब नागे जिकिन पर लेकिन यहां पर ब्योक्ता नहीं है हुआ से लोगम वड़के लिए करना है उनको पी खं और चुरुक्ता नुझा से लगे क», कर दोचे से लह दो ब्रचार की होने थी किसी बारा लबस इसको अचेज करने जाया है उसको भी यहां पर लेकर यहां पर लापरवाही देखने को इसके बाराय एकें सुझ बोगे पर लोगों Państwo के नाया हो यहां उता देखने Hemmaple कि यहां होता इन दोनों को वर्ज कर जिए गया है भी यहाँ a मिल नी तो सुविधाओं के नाम पर जो लापरवाही दिखी जा रही है उसको लेकर भी अब मंत्री सक्त नजर आ रहे है सुविध की हिम क्रेड़स थली ओली में 31 और 9 वर्ष के जशन को लेकर होटल करवारियों की तयार या अंतिम चरण में है ओली में सभी होटल, रिजोर्ट, कैंप, टेंट, कलोनी सभी सज धच कर प्रेटको के वैलकम के लिए ही आर्थित सरकार के लिए तयार है देर श्याम की बरफबारी के बाद आज दुपहर बाद ओली में एक बार फिर से मौसम ने करवट बदली है बता दे आपको की जबरजस्त सर्द हवाओं के बीच बरफ के हलके फाहिफ गिरने लगे है अली विग्याल को ही अपने आगोश में लेने लगे है जिसको देख अपरेटकों ने अपने होटलों के बाहर निकल कर जम कर जशन बनाया है और गीत संगीत के बीच जम कर थिर के भी है हाला कि ये बरफबारी का महल कुछ देर बाद बदल गया बावजूद इसके कल 31 बता दे आपको कि आज 31 दिसम पर साल के अंतिप दिन को अलवीदा कहने के लिए अपरेटक स्थली ओली में देश के कोने कोने से सेलानियों का ताता लगना शुरू हो गया है और इसी खबर पर हमारे साथ हमारे सही होगी पुशकर नेगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं पुशकर सेलानियों का ताता लगना शुरू हो गया है नए साल का वैलकम होने जा रहा है हाँ बेलकुल देखे वे आपको बता दू कि ओली के अगर बात करी जाए तो में इस साल मुनाने के लिए हजारों की संक्या में परहे तक यहां पर पहुंश तरह कि प्हुंश रहे हैं तो परेटरेगं यहां पहाँ हैं, परेटरेगं के साथ-सार जो है uwत्रा कंजिन की नियुयर में नियुउतर का ऑटering का किरें हैं, लुविक करते हैं लेकर को लोग सर्म मारी है पहुंचा है क zaradi नहीं होगा Minister का 1617 कि मदल परेता है उली कогे आगार की दिराइं है but Crash को अरा हेपार है मिल्यूदा की यहाँ यहाँ क मी परें के डाको और पर्ली को आखिए कि अधिक ठंडा होने की कारण जो है यहां पर याकी जो है आग सीक्ते वे नेजर विया है लेकिन आज का मौसम जो है बड़ा खुशनमा है कि यहां पूरे उत्यकंड में चटक रूप के लिए अगर ऑली के अगर बात कर जाए तो ऑली में इसमा दूप की लिए और अजाल के आज पर यहां पर अपर बिलकुल पिशकर देंगी यहां पर प्रेटक हर साल के तरह इस ताल भी नए साल का जश्न मनाने के लिए पहुंच रहे हैं अगर सुरक्षा विवस्था की अगर इंतिजाम की बात की जाए तो कड़े इंतिजाम होने चाहिए इसको लेकर तुमाप कि यहां परेतर को बीने का दोरा करते हैं प्लिश प्रसासन मुमस्पथिन को पुरी उटरहने समय परेतर को लेकर काम कर रहा है कि क्रोना का लिए खरिए यह देली के बात करों तो जुन पर्षमूली को परसासन की कि बात करों तो जनपली को परसासन Explans यह आए हैं इंसे निग्राने रखी गई है यह चाहता है कि इस चूपना हो या कोई आज गटना नहों नहों इस पर उत्रा खंड से फार जैसों में जो मैसर जाये लेकिन परसासन जो आपने मुश्तरची से काम कर रहा है तर्फ परसासन जो है चबते चबते पर प्रते यात् सब्सक्राइब कर देने के लिए नए साल के शुरुवात करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की माता जी हीरा बेन के निधन का समचार मिलते ही भाजपा परिवार में शोक की लहर दोड़ पड़ी है नगर पंचायत अध्यक्ष सीमा सरकार के नतुत में ही बता दे आपको कि दिनेशपूर नगर छेतर के तमाम लोग राजकिया इंटर कॉलेज दिनेशपूर के सामने एक ट्थे होकर हीरा बेन के चितर के समक्ष फूल अर्पित करने के साथ दो मिनट का मौन रख कर छेतर के तमाम लोगों ने शोक संवेदना परकट की है आज दिनेशपूर के आम जन्मानस यहां पे सब पहुचे हैं पिसाए यस्ट्रश्वी परदान मंतरी अधरने नर्व मताजी का आज द्यान कुआ है पूरे जन्मास विनेशफूर के घा दपारी इजह यहां पोचे हैं हम ओ킨ोत इधिक्त है और मंतरी मां मारा का चाहँ होगी है और उनके दुख यह साथ पूरे वने गुप बास्यों मिल के इस दुख की गड़े में उनका फिक होय दुख फिलाल इस बुलेटन में इतना ही खबरों का सिलसिला लगातार ज़ारी है आप देखते रहिए News World India